Hello everyone, welcome back to my channel Toppers Stop. तो अपने दिन की शुरुआत फ्रेश होकर मेडिटेशन के साथ करते हैं, बिकॉज अच्छी हैबिट्स जो होती है वो हमें एक अच्छा इंसान भी बनाती है। उसके बाद जो है आज हम अपनी रिवीजन मिडीवियल इंडिया से करेंगे। तो हाय <laughs> ऑफिशियल हाय। तो यहाँ पे मिडीवियल इंडिया के जो है वो मैं पांच चैप्टर्स रिवाइज़ करूँगी। यहाँ पे बुक से जो है वो मैं रिवीजन्स अभी इसलिए कर रही हूँ कि भाई एक बार और जितनी बार बुक से नज़र निकल जाए वो अच्छी है, और उसके बाद हम अपने नोट्स को जो है वो साथ के साथ अपडेट रखें, मतलब कि नोट्स जो हैं उनको भी रीड करते रहे ताकि जो कीवर्ड्स हमने नोट करें वो हम बुक से रिलेट कर सकें। और आपको भी इस तरीके से preparation करनी है, आपका जो भी मॉर्निंग टाइम है, आफ्टरनून टाइम है, इवनिंग टाइम है, आप रिवीजन को अलॉट करें। उसके बाद जो है अभी मुझे भूख लग गई थी, ब्रेकफास्ट करना था, तो इस वजह से मैं यहाँ पे अपना ब्राउन चीज़ सैंडविच बना रही थी। एक ब्रेड, मेरे को कमेंट आया था कि आप प्लीज़ ब्रेड मत खाइए, रोटी खा लीजिए। हाँ यार, मतलब ये तो इमरजेंसी की चीज़ है, ऑब्वियसली मैं रोटी लूँगी, बट मैं अगर खाती भी हूँ तो मैं ब्राउन ब्रेड या आटा ब्रेड लेती हूँ, मैं मैदा ब्रेड नहीं लेती हूँ इस वजह से। और मुझे ये सैंडविच पसंद है क्योंकि ये देखो आप चीज़ लगाया, फिर उसके बाद लेट्यूस लगाया, उसके बाद सारी वेजीज मैंने यहाँ पर लगाई है, तो ये बहुत हेल्दी हो जाता है, बहुत फुलिंग हो जाता है। और उसी के साथ जो है मतलब कि आपको ये नहीं लगता कि आपका टाइम वेस्ट हुआ, आप जल्दी जल्दी से कर लेते हो। तो इस वजह से इस तरीके के ऑप्शंस मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ जिससे कि टाइम वेस्ट ना हो। मैं हेल्दी खाऊं, क्योंकि अगर मेरे पास हेल्दी नहीं होगा तो मैं बिस्किट नमकीन वगैरह के लिए जाऊँगी, तो वो सही नहीं है। और उसी के साथ आपको भी एक काम करना है कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना है, ऑल नोटिफिकेशन हो, ताकि आपके पास सारी अपडेट्स आती रहे वीडियो की। उसके बाद जो है वो मैं यहाँ पे अपने करंट अफेयर को कर रही हूँ। अच्छा एक बात मैं और बताती हूँ, अभी जैसे मेरे ब्रदर की एंगेजमेंट हुई थी, उसी के साथ जो है ना अब मेरे घर में एक और फंक्शन है। हालांकि मैं फंक्शंस बिल्कुल अटेंड नहीं करती हूँ, बट ये वो दो फंक्शंस है जो मुझे करने कंपलसरी है, तो वो भी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। तो इस वजह से मैं अपनी रिवीजन पे ज़्यादा फोकस कर रही हूँ कि अगर मैं अपने तीन चार घंटे कहीं और अलॉट करूँ तो उनको मैं अपने डेली रिवीजन से, अपनी डेली पढ़ाई से कंपनसेट कर सकूँ। और आप ऐसे कर सकते हैं, मान लीजिए कि आप संडे को ब्रेक लेना चाहते हैं तो आप डेली एक घंटा एक्स्ट्रा पढ़ लीजिए, वो आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। तो उसी के साथ जो है वो आप सभी को पता। सो गाइस, Holi Offer दिया है Unacademy में, जिसमें लिमिटेड टाइम के लिए आपको सेवन डेज़ का फ्री ट्रायल दिया जा रहा है। अप टू फ़ोर्थ मार्च जो है ये वैलिड है। तो आप क्या करेंगे कि जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला है उस पर जाके आप Unacademy Learner app पे अपना मोबाइल नंबर इंसर्ट करेंगे, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे और उसके बाद जो है वो टिल फ़ोर्थ मार्च आप अपना कोड एक्टिवेट करेंगे, एक्टिवेट फ्री ट्रायल का। आप जो है कोर्स डालेंगे UPSC CSE, जिससे कि आपको सेवन डेज़ का फ्री ट्रायल मिल जाएगा। कोड आपको पुट करना है TS23, जिससे कि आप एक्टिव कर सकते हैं अपने कोर्स को। यहाँ पे आपको प्रीमियम क्वालिटी के लेक्चर्स मिलेंगे जो प्रीमियम स्टूडेंट्स के लिए होते हैं। डिजिटल नोट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और Unacademy क्योंकि इतना अच्छा प्लेटफॉर्म है तो आपको यहाँ पे सारे कोर्सेज मिलेंगे जो कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप किसी भी बैचेस को अवेल कर सकते हो। और उसी के साथ जो है यहाँ पे इतने सारे एजुकेटर्स हैं पर सब्जेक्ट के कि आप जिनसे चाहे वो है पढ़ सकते हैं। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। लिमिटेड टाइम ऑफर है, बहुत अच्छा ऑफर है। फ़ोर्थ मार्च मतलब कि कल तक आप इसको एक्टिवेट कर सकते हो और फिर सेवन डेज़ का ट्रायल आप ले सकते हैं। तो यू कैन चेक आउट. उसके बाद जो है वो मैं अपना लंच प्रिपेयर करने लगती हूँ। तो यहाँ पे मैं राजमा बना रही हूँ, उसके साथ ये फोक्सटेल मिलेट्स हैं, क्योंकि मैं राइस को बिल्कुल स्किप करने वाली हूँ, क्योंकि राइस खा के मुझे बहुत ज़्यादा नींद आती है। राइस जो होता है वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट से बना होता है, तो वो एक बार तो आपका पेट भर देगा, आपको लगेगा कि हाँ सब कुछ सही है, और फिर आपको बहुत जल्दी दोबारा भूख लगेगी, आप डिस्ट्रैक्टेड रहोगे और उसी के साथ आपको नींद जल्दी आएगी। तो ये चीज़ मैं बहुत टाइम से करने की सोच रही थी और फाइनली मैंने ये कर दी। मैं राइस के अगेंस्ट हूँ, मुझे राइस बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत हाई लेवल का, बट यार मुझे ये कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि उससे मुझे डिस्ट्रैक्शन होती है। तो मैं यहाँ पे अपना फेवरेट राजमा और जो फोक्सटेल मिलेट्स है, जिसको कि मिलेट राइस भी कहा जाता है, हालांकि मिलेट्स वैसे भी न्यूट्रिशियस होते हैं बहुत ज़्यादा हमारे लिए, तो उनको मैं कर रही हूँ यहाँ पे इस तरीके से ये बने थे। इनको साउथ चावल भी कहा जाता है क्योंकि साउथ में ऐसे चावल खाए जाते हैं। तो फिर जो है ये करके मैं अपना लंच पैक करने लगती हूँ और बाद में देखेंगे कि कैसा क्या टेस्ट होगा, बट अभी तो करना ही है। और आज जो है वो मौसम बहुत अच्छा होता है, थोड़ा रेनी रेनी सीज़न होता है, हालांकि गर्मी सी नहीं होती। तो मैं अपनी लाइब्रेरी के लिए जो है वो निकलती हूँ और मुझे एक ना गाड़ी जा रही होती है और उसमें मुझे कितनी अच्छी चीज़ लिखी हुई दिखती है कि मानव ही मानव हो प्यारा, एक दूसरे का हम बने सहारा। तो मुझे लगा कि चलो किसी ने तो अच्छी चीज़ लिखवाई है ट्रक पे। फिर जो है लाइब्रेरी वाले हाई के साथ जो है वो अपने आज के न्यूज़पेपर को शुरू करते हैं। और क्योंकि आज फर्स्ट ऑफ मार्च है तो हमें अपना फरवरी का कैलेंडर जो है वो पूरा रब करना है यहाँ से, और मार्च का जो कैलेंडर है, क्योंकि अब डेट तो हमें अपने सामने रखनी ही है ना कि कैसे दिन जो है वो दिन पे दिन घटते जा रहे हैं, और ताकि हम अपने आप को मोटिवेट रख सकें। तो ये इस तरीके से मैंने अपना पहले तो मार्च का वो किया, फर्स्ट डेट कट किया और उसके बाद जितने डेज़ लेफ्ट है वो किया, और उसके बाद मैंने अपना न्यूज़पेपर जो है वो शुरू कर दिया रीड करना। कुछ लोग कहते हैं कि अब न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना चाहिए। देखो न्यूज़पेपर तो आपको डेली पढ़ना है, क्योंकि आप अगर न्यूज़पेपर की जगह कुछ और करेंगे, कुछ भी कर लेंगे, आप रील्स देख लेंगे या कुछ भी करेंगे, तो इस वजह से जो है वो अपना न्यूज़पेपर तो आपको अपडेट रहना ही होगा। और उसी के साथ जो है इस तरीके से जो मैं एग्जांपल नोट करती हूँ, जैसे कि ये गवर्नेंस का या फिर जो एडमिनिस्ट्रेशन है, ias ऑफिसर्स कैसे एक इनिशिएटिव लेके चीज़ों को करते हैं, तो ये आपका G S two, G S four S A के लिए इंपॉर्टेंट था। तो इस तरीके से मैंने ये नोटबुक बना रखी है, यहाँ पे मैं लिख रही थी क्योंकि राजस्थान बार बार में क्या होता था कि लड़ाई हो जाया करती थी, फैमिली डिस्प्यूट, तो फीमेल्स जो है वो अपने बच्चों को लेके कुएँ में कूद जाया करती थी, तो उस चीज़ को रोकने के लिए ये चीज़ करी गई। अब जो है वो मैं यहाँ पे अपनी मार्च की स्ट्रेटेजी बना रही हूँ, और उसी के साथ जो है मैं ये भी अपना नोट कर रही हूँ कि मैं फ़ेल क्यों हुई थी, क्योंकि यही लास्ट के दो तीन महीने होते हैं जो आपको पार भी करा सकते हैं और आपको डुबा भी सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले वही नोट करती हूँ कि लैक ऑफ रिवीजन की वजह से मैंने मॉक तरी, सही तरीके से नहीं दिए थे, उनको रिवाइज़ नहीं किया था और मैं डिस्ट्रैक्ट हो गई थी गलत चीज़ों में, इस वजह से जो है वो मेरे को अभी तक फेलियर्स मिले हैं, बट अब मुझे वो नहीं चाहिए अपनी लाइफ में। तो यहाँ पे जो है वो मैं अपनी मार्च की स्ट्रेटजी बनाना शुरू करती हूँ, तो जिसमें कि मैं अपने पहले सब्जेक्ट्स को डिवाइड करती हूँ और मैं एक एक बुक को उठा के कि किस तरीके से करना है। और यहाँ पे अगेन जो स्ट्रेटजी है वो यही रहेगी कि हम रिवीजन के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। जो भी स्ट्रेटजी आप बनाएंगे उस तरीके से बनाएंगे कि अगर आप एक बड़े सब्जेक्ट का बड़ा टॉपिक उठा रहे हैं तो दूसरे का आप छोटा उठाएं, ताकि क्योंकि आपके पास लिमिटेड टाइम है, ये तो है नहीं ना कि चौबीस घंटे के अड़तालीस घंटे हो जाएंगे मार्च आ गया तो, तो आपको किस तरीके से अपना टाइम मैनेजमेंट करना है ये भी आपको देखना होगा और रिवीजन पे फोकस करना। तो आप देखें मैंने सेवन डेज़ का यहाँ पे पहले टारगेट बनाया है, सब्जेक्ट वाइज मैंने इसको डिवाइड किया है और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कि किस कौन सा सब्जेक्ट मेरा वीक है और किस तरीके से मैं तैयार करनी है। जैसे कि एंशिएंट इंडिया के मेरे नोट्स बने हुए हैं और मीडिएवल इंडिया के, तो यहाँ पे जो है वो मैंने बड़े बड़े टॉपिक्स थोड़े ले लिए कि सात तारीख तक मेरा वो ख़त्म हो जाए पूरा का पूरा, ठीक है। जैसे मैंने एक दिन में ही मुगल्स ले लिया क्योंकि मेरे नोट्स बने हुए हैं तो मुझे पता है मैं एक घंटे में वो कर सकती हूँ। फिर मॉडर्न इंडिया का मैंने एक एक टॉपिक उठाया क्योंकि स्पेक्ट्रम से करना है। ज्योग्राफी थोड़ी सी वीक है तो मैंने ज्योग्राफी को एक टॉपिक को तीन दिन दे दिए ड्रेनेज के क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। पीसीएस में मैंने एक टॉपिक को तीन से चार दिन दिए हैं, सेंसस को मैंने यहाँ पे रखा है। इन्वायरमेंट में मैंने टॉपिक वाइज रखा है क्योंकि नोट्स प्रिपेयर है। पॉलिटी भी मैंने एक एक दिन के लिए एक एक चैप्टर रखा है क्योंकि वो मेरे को आती है। इकोनॉमिक्स को मैंने तीन दिन एक टॉपिक को दिया क्योंकि वो मेरे को थोड़ा इशू लगता है, और सी सेट। तो इस तरीके से मैंने अपनी मंथली स्ट्रेटेजी बना ली और उसके साथ जो है वो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देती हूँ ताकि डेली जो है मैं अपने टारगेट्स वहाँ कर सकूँ। मेरी हेल्थ भी अब बहुत अच्छी हो चुकी है पहले के कंपैरिजन में, due to my diet change, my lifestyle change and my discipline. तो यहाँ पे जो है वो मैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को करने जा रही हूँ क्योंकि ये वाले पार्ट आपके पीसीएस और UPSC दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सेवन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को, तो सही है एक दिन में हम एक ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आज मैं ऑर्गेनाइजेशन कर रही हूँ वो मैं फाइनेंस रिलेटेड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कर रही हूँ। एंड गुड थिंग इज़ कि ये जो है ये इम्पोर्टेंट भी है, इससे क्वेश्चंस आते हैं। ये मेरे जो इकोनॉमी की स्टैटिक बुक है रमेश सिंह, उसमें भी ये वाले गिवन है। तो एक तरीके से आप ये देखिए कि इसके थ्रू मेरा आज एक इकोनॉमी का चैप्टर भी साथ के साथ हो गया जो अब मुझे दोबारा नहीं करना पड़ेगा क्योंकि टॉपिक वहाँ पे और ये सेम है। इस वजह से हमें स्टैटिक और करंट को इंटर रिलेट करके करना होता है। तो यहाँ पे एक बजे का जो है वो टाइम हो गया था। उसके बाद जो है उसके बाद जो है वो मैं अपनी पॉलिटी को करती हूँ, जिसमें कि फर्स्ट चैप्टर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कर रही हूँ। ये वाला टॉपिक जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके मॉडर्न इंडिया में भी जो एक्ट्स है उसको कॉन्स्टिट्यूट करता है। तो ये आपके मॉडर्न इंडिया पर्सपेक्टिव और ये पॉलिटी पर्सपेक्टिव दोनों से इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं बहुत अच्छे तरीके से। नाइनटीन नाइनटीन, नाइनटीन नाइन में और 1935 तो वो मेजर पार्ट जो है वो फॉर्म करता ही है। तो इस तरीके से जो है मैं इनको याद करने की कोशिश कर रही थी और हर बार मैं इन्हीं में अटकती हूँ, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ आगे पीछे, तो इस वजह से मैं इसके ऊपर फोकस ज़्यादा कर रही हूँ पॉलिटी के ऊपर। तो मैंने इसके नोट्स भी बना रखे हैं। तो पहले तो मैंने इसको ऐसे किया, इससे रिवाइज़ किया, और उसके बाद जो मैंने सब कीवर्ड्स लिखे हुए हैं मैं उनको भी देख रही हूँ कि कीवर्ड्स आपको साथ के साथ देखने होते हैं, वरना आप भूल जाएंगे कि आपने लिखा क्या था। तो इस तरीके से ये चैप्टर मेरा पूरा होता है इतने टाइम में। अब मैं इकोनॉमिक्स कर रही हूँ। इकोनॉमिक्स में जो है वो मैं इंट्रोडक्शन वाला जो चैप्टर है, मतलब कि जिसमें कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात की जाती है, जीडीपी क्या है, जीएनपी क्या है, पर कैपिटा इनकम क्या है, या फिर नेशनल इनकम क्या है, वॉशिंगटन सेंसस हो गया जैसे, तो इस तरीके के जो टॉपिक्स है, क्योंकि इससे भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अगर डायरेक्ट क्वेश्चन ना भी पूछे जाए तो इसके बेसिस पे ज़रूर आपसे पूछे जाते हैं। तो आपको ये मेक श्योर करना होगा कि आप अपने जो बेसिक्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग रखें, क्योंकि कुछ भी पूछा जा सकता है। क्योंकि हम दिन पे दिन ये कोशिश करते हैं कि हम UPSC को जो है वो अटेन कर ले, बट नहीं हो पाता। उसके बाद मैं घर निकलती हूँ क्योंकि घर से कॉल आया होता है कि मम्मी की थोड़ी सी तबीयत ख़राब हुई है, तो मैं इसलिए दिन में निकली हूँ। तो फिर यहाँ पे जो है वो जाके मैं पहले ये अपना लंच निकालती हूँ जो मैं लेके गई थी, क्योंकि मैं लंच मैंने अभी किया ही नहीं था, इतने में तो कॉल ही आ गया था। तो उसके बाद जो है वो एक डेढ़ घंटा घर का काम करके, कपड़े गंदे हो गए थे, बर्तन वगैरह धो के मेरे, तो जो है घर का काम करके अब जो है वो पहले तो मैं अपना लंच करूँगी। तो यहाँ पे ये इस तरीके के मिलेट्स थे और चलो ठीक है, थोड़ी कोई चीज़ होती है घर पे भी आके पढ़ना ही था, ये तो है नहीं कि क्या ही है। तो मैं यहाँ पे पहले राजमा को गर्म करती हूँ। बहुत दिनों बाद मुझे लंच में गर्म खाना मिल रहा है, तो खुश हूँ मैं इस चीज़ के लिए। और वो भी राजमा चावल, चावल चावल नहीं मिलेट्स, हाँ तो मिलेट्स, और उसके साथ मुझे दही बहुत पसंद है, दही मैंने छोड़ी हुई थी, तो मेरा ये फेवरेट फूड है कि छोले दही राजमा जो है दही ऐड करके खाना। फिर खा के मैं थोड़ा सा सो जाती हूँ। यहाँ पे टाइम हो गया था, दस मिनट का नैप लेने के बाद मैं इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंट शुरू करती हूँ साढ़े तीन बजे के टाइम पे। इसके मेरे नोट्स इस तरीके से बने हुए हैं पहले के, तो मैं जो ये नोट्स है इन्हीं से रिवाइज करूँगी। तो हालांकि अभी नैप लेके उठी थी और अभी कैफ़ीन वगैरह मैं नहीं ले रही हूँ, तो थोड़ा सा मतलब मेरे को ऐसे फील हो रहा था टायर्डनेस सी, और कपड़े वगैरह भी गंदे हो रखे थे, बट चलो मैंने सोचा कि कपड़े सुखाने लगूँगी तो हो जाएगा टाइम। तो फिर जो है मैं अपना एनवायरनमेंट करने लगती हूँ। एक कमेंट आया था कि आप गले में क्या पहनते हो, तुलसी माला है क्या? तो हाँ, मैं तुलसी माला पहनती हूँ क्योंकि इससे मुझे लगता है कि मैं अपने कृष्णा से और एसोसिएटेड हूँ। उसके बाद जो है वो मैं एंशिएंट इंडिया कर रही हूँ। एंशिएंट इंडिया में आपने देखा ही था कि मैं मगध जो एम्पायर है, मौर्यन एम्पायर, उसका वाला पार्ट करूँगी, क्योंकि इसके तीन चैप्टर्स और you know आपने नोटिस किया कि मच्छर हो गए हैं यार, मच्छर इतने सारे हो गए थे, बार बार तंग कर रहे थे। तो फिर मैंने पापा को कॉल किया कि मोर्टिन वगैरह कुछ लेके आना, और उसके बाद जो है वो मैं अपनी एंशिएंट इंडिया को करे जा रही थी तीन चैप्टर्स। हालांकि मेरे जो आगे लेक्चर्स है वो अभी तक भी पूरे नहीं हो पाए हैं क्योंकि थोड़ा वाईफाई वगैरह का इशू आपने देखा ही था पिछले vlog में, वीडियो में आ रहा था। तो वो मैं अब घर पे ही करूँगी जो लेक्चर्स होंगे, और वाईफाई वहाँ ठीक हो जाएगा तब वहाँ पे। फिर जो है वो मैं यहाँ पे ऊपर आती हूँ टेरेस पे कि चलो आज टाइम में तो थोड़ा सा वॉक कर ही लेते हैं। तो जो है मैं यहाँ पे अब वॉक करने आई, सुंदर सा सनसेट हो रखा था। ये नेचर के व्यूज़ देखना मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है और ऊपर से चांद भी आ चुका था, तो वो होता है ना कि एक साइड चांद एक साइड सूरज, तो ये वाले व्यूज़ मेरे को अच्छे लगते हैं। तो फिर यहाँ पे मैंने जो है वो अपना वॉक करना शुरू किया। ज़्यादा देर वॉक नहीं किया था, पंद्रह बीस मिनट ही वॉक किया था। उसके बाद चलो अब नीचे चलते हैं। <laughs> ये हाय ऐसे वाले ही हाय। तो फिर जो है चलो नीचे चलते हैं और फिर चल के अपना पढ़ते हैं। अब जो है वो मैं मॉडर्न इंडिया पढ़ रही हूँ। ये पता नहीं कवर कैसे हट गया। अच्छा, इससे मुझे एक बात याद आई, जब मैं पीजी में रहती थी ना तो मेरी जो जूनियर थी वो आई एक दिन और बोली आके कि दीदी आपको पता है आज हमारी मॉडर्न इंडिया की फर्स्ट क्लास थी और वो लड़का पहले दिन ही अपनी स्पेक्ट्रम के ना पाँच टुकड़े करके लाया हुआ था। तो मैंने कहा क्यों? कह रही कि वो सत्यम गांधी सर ने बोला हुआ है ना कि मोटी बुक लगे तो उसके टुकड़े करो। अरे सत्यम गांधी सर की जो रियल बातें हैं वो तो पहले फॉलो कर लो ना। तो लोग क्या सोचते हैं कि बुक्स फाड़ लेते हैं और सोचते हैं कि हाँ हमने तो वो चीज़ें फॉलो कर ली। सत्यम गांधी सर तो सुबह द हिंदू और शाम को द इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते थे, वो तो अपने किसी फ्रेंड से भी बात नहीं करते थे, चाय तक पीने नहीं जाते थे। तो जो रियल सही चीज़ें है ना उनको फॉलो करो, बुक फाड़ के कुछ नहीं होगा। तो बुक तो बल्कि अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखनी चाहिए। तो उसी के साथ जो है यहाँ पे सवा सात बजे का टाइम हो गया था और मैं अपना डिनर कर रही थी। डिनर में जो मैं पपाया कट करके लेके गई थी ना अपने इवनिंग स्नैक के लिए, तो वो ही मैं सोचा कि चल इसी को खा लेती हूँ। <coughs> और मम्मी कह रही थी यहाँ पे कि ख़राब हो गया, बट मैं कह रही थी कि नहीं ठीक है, मतलब मुझे तो नहीं लगा कुछ ख़राब हुआ है, सही है। तो फिर जो है यहाँ पे मम्मी के सीरियल्स चल रहे थे, तो फिर मैं अपना डिनर कर रही थी। दस पंद्रह मिनट लगे इसमें। और फिर उसके बाद जो है वो, क्योंकि ज्योग्राफी में आज ड्रेनेज करना था, इसके मेरे नोट्स बने हुए हैं, बट ड्रेनेज टॉपिक इतना हद इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसकी ट्रिब्यूटरीज याद करना ये चीज़ें थोड़ी सी टफ हो जाती है, इस वजह से मैंने इसको तीन दिन का टाइम दिया था। तो यहाँ पे घूम घूम के मैं ना थोड़ा कोशिश करती हूँ कि मैं नेचर के साथ ही रहूँ, बाहर ही मैं पढ़ना करूँ। और अभी गर्मी आने लग गई है तो अब तो हम फ़ायदा उठा सकते हैं, बालकनी में घूम के या छत पे बैठ के पढ़ सकते हैं। तो इस वजह से जो है मैं बालकनी में आ गई थी और यहाँ पे मैं ट्रिब्यूटरीज़ को याद कर रही थी धीरे धीरे, क्योंकि जो फैक्ट्स याद नहीं होते उसको आप डेली टाइम देंगे तो फिर वो याद होने लग जाते हैं, तो फिर उसमें दिक्कत नहीं आती है ज़रा सी भी। तो आप इस तरीके से ही करें कि जो फैक्ट नहीं हो रहा वो करें। इतने में ही क्या होता है कि अभी मैं देखा ना पिछले दिन मैंने कटलेट्स बनाए थे तो मैं आंटी को नीचे दे के आई थी, तो आंटी ने आज पनीर आलू टिक्की बनाई थी, वो देने आई मेरे को और मैं कह रही यार मैं तो खा चुकी थी बट स्टिल ये इतनी टेम्पटिंग लग रही थी। तो सबसे पहले तो फिर मैं तुलसी का पत्ता रख के कान्हा जी के आगे वो रखी, और पता ही मुझे इतने क्यूट लगते हैं, मैं पूरे दिन इनके ऐसे गाल खींचते हैं, तो ये भी परेशान हो गए होंगे मेरे से कि ये लड़की नहीं सुधरेगी। फिर जो है मैं अपना जहाँ पे टाइम हो गया था साढ़े नौ बजे के अराउंड का। टिक्की खा के जो है वो आपको पता ही है कि मैं डेली एक बुक पढ़ती हूँ, तो आज ये दिशा पब्लिकेशन की UPSC टॉपर्स वाली बुक की मैं रीड कर रही हूँ। तो मैंने सौंफ का पानी बना लिया था अपने और अपने भाई के लिए। तो जो है आज मैं कोई और नॉवल नहीं पढ़ रही, मैं सोचा कि चलो आज aspirants की जो जर्नी है उसको ही डेली लेके उससे लेसन्स लिए जाए, तो मैं इसी बुक को पढ़ रही हूँ। और यहाँ पे मेरा ब्रदर साथ में बैठा हुआ है, ये बस मुझे ऐसी कुछ कुछ बातें बता रहा था, तो वही बस उससे मैं डिस्कस करते करते कि हाँ कैसे क्या हो रहा है अबाउट द कंटेंट क्रिएशन ही, ये भी कुछ कंटेंट क्रिएशन करता है, इसकी जो एंटरप्रेन्योर वाली जर्नी है तो उससे रिलेटेड हम बात कर रहे थे। और फिर जो है वो मैं इसको कहती हूँ ठीक है अब चुप हो जाओ मेरे को पढ़ने दे। तो यहाँ पे आज मैंने गोविंद जायसवाल सर की जो है वो स्टोरी पढ़ी, जिसमें कि बताया था कि गोविंद जायसवाल सर के फादर जो थे वो रिक्शा चलाते थे, तो वो एक बर्थडे पार्टी में गए थे और उनको बहुत एम्बेरस करके वहाँ से निकाल के फेंक दिया था। और उसके बाद उनकी ias की जर्नी कैसे शुरू हुई वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। पर मुझे ये लाइंस बहुत अच्छी लगी थी कि ना दिन की सुध ना रात का सन्नाटा, हर वक्त खुद में मगन होना होता है। दिन की शुरुआत अखबार से और ख़त्म एनसीईआरटी से होती है। तो ये बेसिकली क्या है, ये aspirant की एंथम इन्होंने बना के दे रखी थी जो बहुत अच्छी थी। So if you like this vlog तो like share and subscribe and bell icon पे ज़रूर क्लिक करें। Thank you so much and take.